inter admission दो हज़ार तेईस का फर्स्ट मेरिट लिस्ट कब आएगा? जी हाँ, इसका जवाब आ चुका है आपके सामने। मैंने पहले भी आपको कहा था कि जैसे ही ऑनलाइन ख़त्म होता है उसके एक हफ्ता दस दिन होते होते इंटर नामांकन के लिए, इंटर एडमिशन के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाता है। तो ये सूचना निकलकर सामने आ रही है कि जो पहली चयन सूची है यानी कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट है सत्ताईस जून को जारी किया जाएगा, सत्ताईस जून से एडमिशन होगा। लेकिन यहाँ पर एक है कन्फ्यूज़न, सत्ताईस जून से अभी बिल्कुल क्लियर नहीं है, क्योंकि ये जो नामांकन के लिए जो चयन सूची जारी की जाती है उसके साथ साथ जिस जिस कॉलेज में आप नामांकन लेने जाते हैं उन सारे कॉलेजों को एक यूज़र आईडी और पासवर्ड भी दिया जाता है। होता क्या है कि जैसे ही आप एडमिशन करा करके आएंगे स्कूल से, कॉलेज से, वहाँ पर डॉक्यूमेंट जमा करके आएंगे, रसीद कटवा के आएंगे, तो वो सारे कॉलेज क्या करते हैं कि अपने पोर्टल पर लॉगिन करते हैं और आपका एडमिशन अपडेट करते हैं, जिसका मैसेज भी मोबाइल पे आता है। मतलब मैसेज मोबाइल पे आ गया, your admission has been updated, मतलब आपका एडमिशन समझिए कि सक्सेसफुली उस कॉलेज में कंप्लीट हो गया। तो ये जो मैसेज आता है, ये जो अपडेशन होता है, ये लॉगिन करके होता है और करते कौन है तो कॉलेज वाले करते हैं। और इसके लिए सभी स्कूलों को, कॉलेजों को मिलता है लॉगिन आईडी पासवर्ड। बहुत सारे, लगभग लगभग दो सौ चौंतीस ऐसे इंटर के कॉलेज और प्लस टू स्कूल हैं जिन्होंने पोर्टल पर, ओ एफ एस एस के पोर्टल पर लॉगिन ही नहीं किया अब तक। तो इसलिए ये सत्ताईस जून को जो प्रथम मेरिट लिस्ट जारी करने की बात कही जा रही है उसमें थोड़ा सा संदेह है, लेकिन फिर भी इस महीने यानी जून के लास्ट होते होते तो ये मेरिट लिस्ट जारी हो ही जाएगा। चांसेस ज़्यादा हैं कि सत्ताईस को जारी हो जाए। अब रही बात कि किनका नाम आएगा किनका नाम नहीं आएगा फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, तो देखिए जो बच्चे थर्ड डिवीजन से पास हैं, जिनका नंबर परसेंटेज काफ़ी कम है, उनका प्रथम चयन सूची में नाम आने का चांस थोड़ा कम है। अगर फर्स्ट हैं तब तो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही नाम आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। सेकंड है तो भी आने की संभावना है, फर्स्ट से थोड़ा कम है लेकिन है। अब रही बात कि थर्ड वाले, तो थर्ड वालों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में तो नाम नहीं आएगा, लेकिन उनका सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, नाम आएगा ज़रूर, एडमिशन होगा ज़रूर, छूटेगा किसी का नहीं। तो ये प्रथम चयन सूची का सत्ताईस जून डेट तो आ गया। अब है कि डाउनलोड कैसे करेंगे, तो ये चयन सूची, मेरिट लिस्ट और इंटीमेशन लेटर, जिसको हम लोग ऑफर लेटर भी कह सकते हैं, एडमिशन लेटर भी कह सकते हैं, ये आप जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं अपना इंटीमेशन लेटर। और साथ ही साथ देख सकते हैं कट ऑफ। कट ऑफ का मतलब हुआ कि भाई पिछले साल कितना परसेंट वालों का किस किस कॉलेज में एडमिशन हुआ था, आपका परसेंटेज क्या है उसके हिसाब से मिला लीजिए कि भाई हमने फर्स्ट चॉइस में कौन डाला है स्कूल या कॉलेज, सेकंड चॉइस में कौन डाला है स्कूल कॉलेज, और कहाँ का कट ऑफ ज़्यादा है, कहाँ का कट ऑफ कम है।
कितना परसेंट वालों का पिछले साल एडमिशन हुआ था, कितना वालों का इस साल हो सकेगा, इससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपका परसेंटेज कितना है और एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो सत्ताईस जून को प्रथम मेरिट लिस्ट जारी होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। ये जो दो सौ चौंतीस कॉलेज हैं जिन्होंने लॉगिन नहीं किया अभी तक, अगर उन्होंने समय हो रहते रहते लॉगिन कर लिया तो सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस जून को प्रथम मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। और प्रथम मेरिट लिस्ट जारी होते ही आपको मिलेगा इंटीमेशन लेटर, अगर आपका प्रथम मेरिट लिस्ट में नाम आ गया तो। और तब जाकर के आपको सारे डॉक्यूमेंट ले जा करके उस कॉलेज में जाना होगा जिसका आपको अलॉटमेंट होता है, मतलब जो उस इंटीमेशन लेटर पर जो कॉलेज छपा रहेगा वहां सारे डॉक्यूमेंट लेके जाइए और जा करके एडमिशन कराना पड़ेगा। उसके बाद होगा अपडेशन, यानी कि कॉलेज आपके एडमिशन को अपडेट करेंगे अपने लॉगिन आईडी से, और जैसे ही अपडेट करेंगे आपके मोबाइल पे आएगा मैसेज, मैसेज आ गया मतलब आपका एडमिशन कंप्लीट हो गया। तो इसके अलावा भी अगर कोई आपका कंफ्यूजन है, कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।